Uttar Pradesh के बाद लव जिहाद के चंगुल में महाराष्ट्र बुरी तरह से फंस गया। राज्य के उप मुख्यमंत्री devendrafadanvis ने कहा कि राज्य में एक लाख से ज्यादा लव जिहाद के मामले सामने आए हैं, लेकिन अब सवाल ये कि लव जिहाद Vote Jihad में तब्दील हो गया। devendrafadanvis ने कहा कि हाल ही के लोकसभा चुनावों में महाराष्ट्र की 48 सीटों में से 14 पर Vote Jihad देखा गया। devendrafadanvis ने कहा कि एक दशक पहले हम सोचते थे कि लव जिहाद की बात एक बार की घटना है, हमें लगा कि ये कोई साजिश नहीं है। अब हमने देखा कि एक लाख से ज्यादा शिकायतें मिली जिसमें हिंदू महिलाओं को दूसरे धर्मों के पुरुषों के साथ भागकर शादी के लिए बहलाया फुसलाया गया। devendrafadanvis ने जो कहा उसे विपक्षी दल सियासत कहकर टाल सकते हैं, लेकिन अब कोर्ट ने भी ये मान लिया कि लव जिहाद खतरनाक साजिश का हिस्सा है और बड़े पैमाने पर इसे फैलाने के लिए विदेशों से फंडिंग की जाती है। उत्तर प्रदेश की एक अदालत ने लव जिहाद मामले में आरोपी को उम्र कैद की सजा सुनाई है। इस दौरान कोर्ट ने जो बात कही उसको लेकर विवाद शुरू हो गया। मामले की सुनवाई कर रहे फास्ट ट्रैक कोर्ट प्रथम के जज रवि कुमार दीवार ने बड़ी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि विदेशी फंडिंग से लव जिहाद की घटनाएं हो रही हैं। बरेली के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश रवि कुमार दिवाकर ने मामले को लव जिहाद का उदाहरण बताया और कहा कि ऐसे मामलों में धोखाधड़ी और धर्म परिवर्तन शामिल है। उन्होंने ये भी कहा, लव जिहाद का प्राथमिक उद्देश्य सांख्यिकी को बदलना है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हलचल मचाना है। एक धार्मिक समूह के भीतर कट्टरपंथी गुटों द्वारा प्रेरित ये धोखाधड़ी विवाह के माध्यम से गैर मुस्लिम महिलाओं को इस्लाम में कन्वर्ट करवा रहा है। न्यायाधीश ने लव जिहाद के प्रकृति, उद्देश्य और वित्त पोषण के बारे में भी बताया। कोर्ट ने 42 पन्नों का आदेश जारी किया और जज रवि कुमार ने ही साल 2022 में वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद परिसर के वीडियोग्राफी सर्वेक्षण और बुजूखाना को सील करने का फैसला दिया था। उन्होंने आगे कहा कि ये अवैध धर्मांतरण कुछ चरमपंथी व्यक्तियों द्वारा किए जाते हैं जो या तो ऐसी गतिविधियों में शामिल होते हैं या उनके समर्थन करते हैं। हालांकि ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, ये कार्य पूरे धार्मिक समुदाय को प्रतिबिंबित नहीं कर सकता। लव जिहाद की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण शामिल है वित्तीय संसाधन और इस मामले में यह संभावना है कि विदेशी फंडिंग शामिल है। कोर्ट ने माना कि इसे पाकिस्तान, बांग्लादेश की तरह भारत देश को अस्थिर करने की साजिश और देश की एकता, अखंडता और संप्रभुता के लिए खतरा बताया है। कोर्ट ने अपने फैसले में लव जिहाद को भी परिभाषित किया। फैसले में लव जिहाद को परिभाषित करते हुए कोर्ट ने कहा कि यह प्रकरण लव जिहाद के जरिए अवैध धर्मांतरण का है। ऐसे में सबसे पहले ये जानना जरूरी है लव जिहाद क्या है। लव जिहाद में समुदाय विशेष के पुरुष शादी के माध्यम से अपने धर्म में परिवर्तन कराने के लिए व्यवस्थित रूप से दूसरे समुदाय की महिलाओं को निशाना बनाते हैं। समुदाय विशेष के ये लोग इन महिलाओं को धर्मांतरण कराने के लिए प्यार का दिखावा करके धोखे से शादी कर लेते हैं। इस केस में भी अभियुक्त मोहम्मद आलिम ने अपना नाम आनंद बताकर पीड़िता को धोखा देकर हिंदू रीति रिवाज से शादी कर उसके साथ रेप किया और उसकी फोटो वीडियो बनाकर बदनाम करने की धमकी देकर कई बार बलात्कार किया। Bureau report, newsofindia.